वल्कम फ्रेंड्स सेलफदन पर जैसे कि आप सभी को नौटिफिकेशन मिल भी चुका होगा कि जो एक्जाम कंडक्ट होने हैं जुलाई के अंदर ओपन बुथ के एक्जाम के वो अब आपके फिर से पोस्टपोन होने वाले हैं और आपके अब एक्जाम होंगे सेप्टेंब मन्त के एंड में यानि कि आपके एक्जाम दोनों मोड में लिए जा सकते हैं ओफलाइन और ओनलाइन वो डिपेंड करता है सिचुएशन के बेस पर फिलाल के लिए अभी एक्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है कोविड नाइनटीन का जो डिसीज है उसको देखते हुए और जो आगे आपके एडमीशन डेट है वो भी एक्स्टेंड होगी जो कलेंडर है वो भी चेंज होंगे डियू के तो यह सारी चीजे चेंज होंगी और यहाँ पर नई गाइडलाइन जो दी गई है UGC की तरफ से वो आप देख सकते हैं इसमें किलियरली लिखा हुआ है क कि COVID-19 के जरिए 6 जुलाई को यानि कि कल की डेट में जो decision लिया गया है वो यह लिया गया है कि आपके university या institution किसी भी तरीके के exam है अब वो लिये जाएंगे end of September मन्त के अंदर और यह सभी चीजे आप सभी बच्चों को hopefully पता है लेकिन थोड़ा सा आपको दिक्कत होगी क्य आता रहता है कि इस तरीके से होंगे postpone होंगे लेकिन exam तो आपको देने ही होंगे final year वालो को क्योंकि उसी के base पर आपकी degree depend करती है आपके marks depend करते हैं आगे की life भी आपकी उसी चीज़ पर depend करती है तो फिलाल तो अगर आप चाहते हैं अभी hold पर आपका जो रखा गया exam उस site से यहां से अपनी study कर सकते हैं become final year के कुछ subjects हैं कुछ important questions हैं और अगर आप professionally कोई course इस बीच करना चाहें क्योंकि आपके पास अब बहुत समय है जुलाई पूरा बचा हुआ है अगस्त है और September के last में आपके paper होने तो आप अपनी और भी studies कर सकते हैं आप tally course कर सकते हैं ज सकते हैं accounting के अंदर आप देखेंगे busy course भी है वो भी सीख सकते हैं आप taxation सीख सकते हैं designing course सीख सकते हैं MS office पूरा की पूरा with advance excel सीख सकते हैं इसी बीच अगर आपके पास बहुत सारा time बचा हुआ है और आप free हैं तो एक अच्छा course है जो आप यहां से कर सकते हैं तो ज्याद बनना चाहते हैं tally में, excel में, taxation में, designing में वो सारे बच्चे यह course कर सकते हैं free videos के through यहां पर आप अपनी study के लिए भी material डाउनलोड कर सकते हैं minimum charges पर आप यह notes को डाउनलोड कर पाएंगे और जो update है वो DU की website पर जल्दी ही आपको update मिल जाएगा further notice के लिए बने रहें self अध दन के साथ thank you